हेलो फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग। मैं Ranjana Lal home gardening channel में आप सभी का स्वागत करती हूँ। देखिए फ्रेंड्स, ये आज का वीडियो जो मैंने बनाया है, ये मैंने Chinese orange के ऊपर बनाया है, जिसे कि अगर मैं हिंदी में बताऊँ तो इसे हम लोग Naarungi कहते हैं। इंडियन लोग जो हैं इसे हम लोग Naarungi कहते हैं। और इसको ये एक बहुत ही खूबसूरत ornamental plant है, जो कि पूरे साल जो है वो ये जो Naarungi होती हैं आपकी, जिनको कि हम Chinese orange भी कहते हैं, इसको miniature orange भी कहते हैं, ये इससे ये पूरे साल भरा रहता है। और इसकी एक जो ख़ास बात है वो ये है कि जैसे ये नीचे की नारंगियाँ अगर पकती रहती हैं तो आप इसमें ये देखिए, इसमें ये हरी वाली जो है ये पीछे से आती रहती हैं। देखिए मैं आपको अपने प्लांट में दिखाती हूँ, इसमें छोटी बड़ी सभी नारंगियाँ हैं। ये देखिए, ये सारे ऑरेंजेस जो हैं ये इसमें छोटे बड़े, और भी मैं आपको दिखाना चाहती हूँ कि ये देखिए, ये इसमें कितना छोटा छोटा ऑरेंज आ रहा है। इसके साथ ही अभी फ्रेंड्स ऐसा हुआ कि कल परसों हमारे यहाँ थोड़ा पानी बरस गया, उससे इसमें फ्लावर्स भी थे Naarungi के इस पौधे में मेरे, लेकिन वो फ्लावर्स जो हैं वो गिर गए। वरना ये नारंगियाँ एक तरफ से पकती रहती हैं और इसमें छोटी बड़ी सभी आती रहती हैं। इसके साथ ये फ्लावरिंग भी करता रहता है। इस प्लांट की जो एक सबसे खूबसूरत बात मुझे लगती है, ये आपके बगीचे को अगर ये लगा हो Naarungi का प्लांट और खूब सारी नारंगियों से भरा हो तो आपका बगीचा सुंदर बहुत लगता है। ये बिल्कुल डार्क येलो कलर में हो जाती है। देखिए मेरी जो है बिल्कुल सेमी, थोड़ी सी हरा है, थोड़ा सा पीला है, पक्की सी, कितने सुंदर इसका कलर लग रहा है। और ये सभी जो है ये देखिए गुच्छे लटक रहे हैं। ये बहुत ही सुंदर ornamental plant है और ऑर्नामेंटल होने के साथ ही जो है ये कई गुणों से भी भरपूर है। इसके अंदर देखिए हमको, क्योंकि ये नींबू की जात को बिलोंग करता है, तो इसके अंदर हमें एक तो विटामिन सी, ए ये हमको मिलता है, और इसके साथ ही इसकी हम कई चीज़ खाने में तो ये नींबू से भी खट्टा होता है फ्रेंड्स, बहुत ही खट्टा होता है, नींबू को भी मात करता है खटास में। लेकिन जब ये थोड़ा सा अगर ये पक जाती है नारंगियाँ तो इस इतना खट्टा नहीं भी रहता है। कोई कोई इसको जो है वो अपने जैसे कि सलाद वगैरह में डाल के भी हम खा सकते हैं, पानी में निचोड़ के उसमें नमक डाल के अगर हम पिएं तो हमारी बॉडी में आजकल जो ये कोरोना वायरस में विटामिन सी बता रहे हैं उसकी रिक्वायरमेंट को पूरा करता है। अगर बहुत ज़्यादा आपके बाग में Naarungi हैं, मैंने तो एक ये प्यारा सा ये एक पेड़ लगा रखा है, इसी में मेरी बहुत नारंगी आ जाती हैं। ये देखिए जितनी ये लटक रही हैं इसमें Naarungi, इससे दुगनी मैं इसकी ब्रांचेस में से तोड़ चुकी हूँ। और तोड़ के मैंने इसी तरीके से उसका उपयोग किया कि पानी में निचोड़ के पी लिया उसको, या इसके जो छिलके होते हैं उसके बारे में भी आपको एक गुण बताना चाहती हूँ। जो इसके ये छिलके होते हैं ऊपर के पतले पतले, इनको आप जो है ये फेंकिए नहीं, इन छिलकों को आप बिल्कुल बारीक बारीक काट लीजिए और चीनी में डाल करके इसको आप पका सकते हैं, हल्का सा नमक, काला नमक वगैरह डाल के, तो बहुत अच्छा इसका मार्मलेड भी बन जाता है। अगर आपके यहाँ बहुत सारे नारंगी के पेड़ हैं और नारंगी इतनी होती हैं, ये इंडिया में तो इस तरीके से यूज़ होता है, पर ये प्लांट जो है ये मैं आपको बताऊँ टूवर्ड्स फॉरेन कंट्रीज़, ये जापान, फिलीपींस, नॉर्थ अमेरिका, वहाँ पर इसकी लार्ज स्केल पे खेती होती है, क्योंकि वो फॉरेन में इसका जो इसका यूज़ है वो बहुत ज़्यादा है। वो लोग इसका स्क्वैश है और ये सब हैं, ये बना के सब सेल करते हैं और यूज़ काफ़ी मात्रा में हो सकती है। अब आ, हो सकता है कि उनके यहाँ नींबू वगैरह की खेती कम होती हो या जो भी बात है, पर वहाँ पर ये लार्ज स्केल में प्रोड्यूस की जाती हैं और हमारे यहाँ भी ये जो हैं ये बहुत ही सुंदर लगती हैं। मुझे तो बड़ी प्यारी लगती हैं जब भी मैं गार्डन में आती हूँ और इन नारंगियों के गुच्छे छोटे छोटे पॉट्स में ही लटकते हुए देखती हूँ तो मेरा मन जो है एकदम खुशी से भर जाता है। अभी तो ये फिर भी मैं तोड़ चुकी हूँ, बट ये जब पीली होके ये पूरा पेड़ मेरा भर जाता है, ये देखिए पूरा पेड़ मेरा जब ये भर जाता है तो ये बहुत ही सुंदर लगता है। मैं तो इसको अपने जो है वो मेरा टेरेस है आगे की ओर जो रोड से दिखाई देता है, मैं उसमें इस पेड़ को लगा देती हूँ, लटका देती हूँ, तो दूर से दिखने में हरे हरे पत्तों के बीच में ये जो ऑरेंज नारंगियाँ हैं, Chinese orange जिसको बोलते हैं, तो ये बहुत ही खूबसूरत लगती हैं। तो मैं आपको ये प्रेफर करूँगी कि आप भी अपने गार्डन में इसका एक पेड़ ला के लगाएं और इसके जो पॉटिंग मीडिया है वो बहुत कठिन नहीं है। उसमें आप जो है garden soil, sand, vermi compost और काउ डंग मिला करके, आप पुराना हो काउ डंग वो मिला करके आप इसको रिपोर्टिंग कर दें तो ये आराम से अपना चलता है। समय के हिसाब से इसमें पानी दे दें। बड़ा ही हार्डी प्लांट है, ना ख़त्म होने वाला प्लांट है। इसमें कीड़े आदि की भी कोई समस्या नहीं रहती कि ये कीड़ा लग गया वो कीड़ा लग गया। बस एक ही इसमें समस्या रहती है, कभी-कभी कैटरपिलर्स देखने को मिलते हैं जो कि जो है इसकी पत्तियों को खा जाते हैं, तो उसमें आप हल्का सा स्प्रे कर दीजिए और या जो है उन पत्तियों को काट दीजिए। ये देखिए पानी क्योंकि बरस गया है तो मैं आपको एक छोटा सा ये दिखाना चाहती हूँ। ये देखिए यहाँ से मेरे ये फूल जो हैं ये झड़ गए, तो इस तरीके से ये फ्लावरिंग भी कर रहा था साथ साथ। बड़ा ही प्यारा पेड़ लगता है ये। और इसको ये जो है ये इसके छिलके जो होते हैं वो एंटी डिप्रेसेंट मेडिसिन्स जो होती हैं उसमें भी इसका उपयोग जो है वो किस प्रकार से करते हैं ये तो वही लोग जानते हैं, लेकिन उसमें भी सुना है कि इसका उपयोग जो है वो होता है। फ़िलहाल ये गार्डन में हम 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 लोग के तो गार्डन में ये खूबसूरती बहुत बढ़ाता है और जब एक लिमिट से ऊपर इसमें नारंगियाँ हो जाती हैं तो मैं तो इसको तोड़ लेती हूँ। तोड़ के इसको जो है हम किसी भी उपयोग में लाते हैं, मुझे बड़ा अच्छा लगता है, विटामिन सी की कमी को भी पूरा करता है। इसके साथ ही ये खूबसूरत भी बहुत है। और अब इसकी हम सन रिक्वायरमेंट की अगर बात करें तो इसको जो है वो फुल सनलाइट चाहिए। कम से कम जो है वो इस नारंगी के पेड़ को जाड़ों में तो कम से कम पाँच से छः घंटे तक की लाइट में आप रखिए, जहाँ पर तेज़ धूप आती हो वहाँ रखिए। अभी ये जो मेरा पॉट है जो आपको सामने दिखाई दे रहा है, इसकी हल्की सी क्यों ये पेड़ जो है थोड़ा पुराना हो गया है, इसकी हल्की सी जो है वो पॉट भी मेरा पुराना सा हो गया है, इसको मुझे शिफ्ट करना है दूसरे नए पॉट में। पर क्योंकि इसमें इतना इतना फ्रूट लगा हुआ है तो मैं अभी ठीक नहीं समझती कि बारिश भी होके चुकी है और मौसम भी बदल रहा है कि मैं इसकी रिपोर्टिंग करूँ। इतना फल लगा हुआ है तो जो फल से लदा हुआ पौधा हो उसकी रिपोर्टिंग करनी भी नहीं चाहिए। तो मैं इसी पॉट में इसको चलने दे रही हूँ और मैं पंद्रह दिन में इस प्लांट की गुड़ाई कर देती हूँ। इसके साथ ही इसमें आप जो हैं वो बनाना पील का फर्टिलाइज़र अगर डालें तो वो भी बहुत अच्छा होता है क्योंकि वो पोटाश से युक्त होता है तो फ्रूट्स देने में वो मदद करता है। बनाना पील फर्टिलाइज़र इस पौधे के लिए बहुत अच्छा है और बहुत ही सुंदर ये प्लांट है। और इसके साथ ही जो है आप इसमें महीने, एक महीने में या डेढ़ महीने में आप इसमें कंपोस्ट, इसमें आप जो है वो मैन्योर डालिए और ये प्लांट आराम से चलता रहेगा। तो इस प्रकार से ये नारंगी का पेड़ एक बहुत ही गार्डन के लिए खूबसूरत और ornamental plant है। आप एक नहीं, दो नहीं, तीन चार पेड़ भी लगा सकते हैं, आपका गार्डन देखने में बहुत सुंदर लगेगा। अभी ये मेरे सेमी सेमी पके हुए हैं, पर जब ये बिल्कुल डार्क ऑरेंज कलर के हो जाते हैं तो ये और भी खूबसूरत लगते हैं। ये देखिए कितने प्यारे ये लग रहे हैं, ये मुझे तो बहुत ही अच्छे लगते हैं। और इसके साथ ही इसमें देखिए ये हरी नारंगियाँ भी हैं, ये देखिए कितनी सारी हरी नारंगियाँ हैं। इसका यही एक बहुत बड़ी क्वालिटी है कि इसमें एक तरफ से पकते रहते हैं और दूसरी तरफ से ये छोटी बड़ी सभी तरीके की ये आते रहते हैं फ्रूट्स, और इसमें जो है आपका वो भी आते रहते हैं, फ्लावर्स भी आते रहते हैं। तो मुझे ये अपना ये प्लांट बेहद पसंद है और मैं चाहती हूँ आप भी अपने गार्डन में लगाएं। तो इस प्रकार से अगर मेरे इसके थोड़े से केयरिंग टिप्स आपको पसंद आए हों, इसके मैन्योर वगैरह के बारे में, वाटर के बारे में, वेल ड्रेन्ड सॉइल इसमें रखिए आप, अगर ये सब आपको अच्छे लगे हों तो ये केवल ornamental plant ही नहीं, ये उपयोगी भी है। विटामिन सी से भरपूर इसके ये छोटे-छोटे फ्रूट्स होते हैं, इसके छिलके भी अच्छे होते हैं, आप इसको लगा सकते हैं, इसको एज अ शो के लिए भी लगा सकते हैं और खाने में भी उपयोग कर सकते हैं। तो आप ज़रूर एक Chinese orange का पेड़, जिसको हम Naarungi बोलते हैं, ज़रूर अपने गार्डन में लगाइए। अगर ये मेरा वीडियो और ये छोटे से टिप्स आपको पसंद आए हों थोड़े से, तो आप प्लीज़ प्लीज़ मेरे चैनल को like कीजिए, susbcribe कीजिए, बेल आइकॉन का बटन प्रेस कीजिए और अपने मैं वीडियो इसी प्रकार से लोड करती रहूँगी। देखिए, सबके वीडियोस को अप्रिशिएट करना एक बहुत ज़रूरी होता है, तो मैं चाहती हूँ कि आप लोग मेरे चैनल को ज़रूर ज़रूर like करें, susbcribe करें। Bye, happy gardening.